नमस्कार, स्वागत है आप सभी का GYAN GANGA चैनल पर। हिंदू पंचांग के अनुसार प्रत्येक माह में दो बार एकादशी तिथि आती है, एक शुक्ल पक्ष में और दूसरी कृष्ण पक्ष में। एकादशी के दिन श्री हरि विष्णु की पूजा अर्चना करने का विधान है। मान्यता है कि एकादशी के दिन भगवान विष्णु की आराधना करने से सभी प्रकार की मनोकामनाएं पूरी होती है। आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि अप्रैल 2024 में एकादशी कब है, दिन व दिनांक क्या रहेंगी और एकादशी की तिथि क्या रहेगी। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो को। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने इसे सब्सक्राइब नहीं किया है तो आगामी एकादशी व्रत की तिथियों की जानकारी प्राप्त करने के लिए आज ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ में बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आपको मेरे वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। वीडियो अच्छा लगे तो उसे लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिए। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। अप्रैल 2024 की पहली एकादशी पाप मोचनी एकादशी 5 अप्रैल 2024 दिन शुक्रवार को है। चैत्र कृष्ण एकादशी तिथि का आरंभ होगा 4 अप्रैल की शाम चार बजकर चौदह मिनट पर और समाप्ति होगी 5 अप्रैल की दोपहर एक बजकर अट्ठाईस मिनट पर। हिंदू पंचांग के अनुसार चैत्र माह के कृष्ण पक्ष की एकादशी को पाप मोचनी एकादशी के नाम से जाना जाता है। मान्यता है कि पाप मोचनी एकादशी का व्रत करने से व्यक्ति को सांसारिक सुखों को भोगने के साथ ही मृत्यु के बाद धाम की प्राप्ति होती है। अप्रैल 2024 की दूसरी एकादशी कामदा एकादशी 19 अप्रैल 2024 दिन शुक्रवार को है। चैत्र शुक्ल एकादशी तिथि का आरंभ होगा 18 अप्रैल की शाम पाँच बजकर इकतीस मिनट पर और समाप्ति होगी 19 अप्रैल की रात आठ बजकर चार मिनट पर। हिंदू पंचांग के अनुसार चैत्र माह के शुक्ल पक्ष में पड़ने वाली एकादशी को कामदा एकादशी के नाम से जाना जाता है। रामनवमी के बाद आने वाली कामदा एकादशी दुख और दरिद्रता को दूर करती है और सभी प्रकार की कामनाओं को पूरी करती है। मेरे वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। फिर मिलेंगे किसी नए वीडियो के साथ।